तो आज जिन बच्चों को समझने में दिक्कत हुई है चैप्टर थोड़ा बहुत भी तो आज एक मौका मिलेगा उनको क्वेश्चन आंसर्स को एक बार फिर से उसी नज़रिए से समझने में जैसा कि चैप्टर समझा है। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया तो भी क्वेश्चन आंसर जो है वो बनेंगे आपसे। और आ, फिर भी समझ में नहीं आता तो मैं क्वेश्चन आंसर समझाता भी जाऊँगा, उसके बारे में जो ऑब्जेक्टिव वगैरह पढ़ेंगे तो उसकी डिटेल भी आपको देता ही जाऊँगा, है ना? तो उसमें कोई परेशानी नहीं जाएगी। तो मैं अर्थव्यवस्था वाला निकाल लेता हूँ। ये आ गया। तीन नंबर का क्वेश्चन आना है इसमें से। तो अपन देखते हैं पहले तो इसमें स्मरणीय बिंदु कौन कौन से वो देख लेते हैं लाइन से। वस्तु विनिमय, पहला ही वो क्वेश्चन है। वस्तु जहाँ पर मेरे ख्याल से ये सभी को मालूम है कि आवश्यकताओं का दोहरा संयोग जब होता था, दोनों पक्षों के एक दूसरे की खरीदने और बेचने की आवश्यकता होती है तो उसको सहमति रखते हैं। वस्तु विनिमय में एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु ली दी जाती है, उसको वस्तु विनिमय प्रणाली बोलते हैं। मैंने उदाहरण भी दिया था आपको, अपन ने चैप्टर शुरुआत इसी करी थी, इसी से करी थी, वस्तु विनिमय प्रणाली से, जहाँ पर एक वस्तु को दूसरी वस्तु से रिप्लेस किया जाता है। मुझे अगर गेहूँ चाहिए तो और सामने वाले को दूध चाहिए तो मैं दूध उसको दे दूँगा, गेहूँ उससे ले लूँगा, अगर मैं दूध विक्रेता होऊँगा तो। इसी को आवश्यकताओं का दोहरा संयोग भी बोला जाता है। दोनों ही क्वेश्चन आवश्यक है, मतलब इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए आपको आवश्यकताओं का दोहरा संयोग से आप क्या समझते हो, और साथ ही साथ वस्तु विनिमय। तीन नंबर में आते हैं तो केवल एक लाइन लिखना पॉसिबल नहीं होगी, एक उदाहरण के साथ आप समझा सकते हो कि दोनों के एग्जाम्पल दे सकते हो आप, है ना। गेहूँ और दूध का उदाहरण लेके और जूते वाला उदाहरण देके लिख सकते हो बिल्कुल। वस्तु विनिमय की सीमाएँ, आवश्यकता आवश्यकताओं का दोहरा संयोग, समय लेने वाला कार्य, मूल्य की अभिव्यक्ति की समस्या। तो ये वस्तु विनिमय प्रणाली की परेशानी है। ये आवश्यकता का दोहरा सहयोग जरूरी है। अगर मेरे को गेहूँ मेरे पास है और सामने वाले के पास दूध है, उसको भी गेहूँ चाहिए होना चाहिए, मेरे को भी दूध चाहिए होना चाहिए, तब तो हम वस्तु विनिमय कर सकते हैं, नहीं तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, परेशानी आती थी इससे। समय लेने वाला कार्य, समय लगता था क्योंकि हमको ढूंढना पड़ेगा, हमको अगर दूध वाला नहीं चाहिए तो जूते, जूते अगर जूते चाहिए तो देखा था तीन केस हो गए थे, तो हमको ढूंढना पड़ेगा किसको क्या चाहिए, जिसके एक्सचेंज करके हम, टाइम लग जाता है उसमें। तीसरा, मूल्य की अभिव्यक्ति की समस्या, किसी चीज का मूल्य जो है वो ज्यादा है लेकिन उसके बाद भी सस्ती चीज उसके बदले में देना पड़ रही है या महँगी चीज देना पड़ रही है, रेसिप्रोकल दोनों का वाइस वर्सा, है ना। तो ये समस्या थी वस्तु विनिमय प्रणाली में। मेरे ख्याल से वस्तु विनिमय प्रणाली समझ में आया था और इसकी सीमाएँ भी समझ में आई होंगी कि क्या परेशानी है वस्तु वस्तु विनिमय प्रणाली में, है ना। तो ये तो इजी था, किसी को नहीं समझ में आया तो फिर हैंड राइज कर देना कि वस्तु विनिमय प्रणाली की समस्याएँ क्या है, फिर से समझा दूँगा। मुद्रा, वह वस्तु जो वस्तु तथा सेवाओं को खरीदने और ऋणों का भुगतान करने के लिए स्वीकार की जाती है।
मुद्रा कहलाती है। वह वस्तु जो वस्तु तथा सेवाओं को खरीदने एवं ऋणों का भुगतान करने के लिए स्वीकार की जाती है, मुद्रा कहलाती है। तो मुद्रा भी एक प्रकार की वस्तु है जो वस्तु और सेवाओं को खरीदने के, खरीदने और ऋण भुगतान करने के लिए स्वीकार की जाती है। मतलब किसी वस्तु को खरीदने के लिए, जो वस्तु कुछ खरीदना है तो हमें कुछ ना कुछ देना पड़ेगा ना। तो ऐसी वस्तु जो किसी वस्तु या सेवा को खरीदने के लिए उपयोगी और साथ ही साथ ऋण की अदायगी के लिए, हमने जो ऋण लिया है, हमने जो लोन लिया है, उसकी अदायगी के लिए स्वीकार की जाती है। हाँ ठीक है, आप इसके बदले में ये दे दो, उसको हम मुद्रा कहेंगे। तो क्या हम जैसे मान लीजिए मैं अपना लोन लिया है और बैंक को लोन नहीं चुका पा रहा हूँ, तो क्या मेरे घर एक मुद्रा होगी कि मैं घर के बदले में लोन ले रहा हूँ? तो घर होगी तो नहीं मुद्रा, लेकिन हम घर को बेचकर मुद्रा प्राप्त की जा सकती है ना? तो घर को बेचकर मुद्रा प्राप्त की जा सकती है। प्रारंभिक काल में मुद्रा के रूप से सोने चांदी के सिक्के और पशु अनाज इत्यादि, क्योंकि वस्तु विनिमय प्रणाली में पशु और अनाज भी चलते थे। मुद्रा का आधुनिक रूप, हाँ, करेंसी नोट सिक्के। भारत में note reserve bank of India जारी करता है, आरबीआई जारी करता है, सभी को पता होना चाहिए। आरबीआई का फुल फॉर्म भी ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? आरबीआई को कहा जाता है। कोई भी बैंक किसी व्यक्ति की ऋण अदायगी की क्षमता के आधार पर ऋण, ऋण देता है। ऋण मतलब लोन। बैंक किसी भी जोखिम वाले काम के लिए भी ऋण नहीं देते हैं, इसलिए बैंक कुछ चुनिंदा लोगों को ही ऋण देते हैं। वो उन लोगों को देते हैं जिससे पता हो कि भाई पैसा वापस मिल जाएगा। स्वयं सहायता समूह का गठन करके छोटे किसानों को सस्ता ऋण उपलब्ध करवाया जाता है। किसान आपस में ही एक समूह बना लेते हैं ताकि कोई खरीफ का किसान रहता है, कोई रबी का किसान रहता है, जिसके पास अभी पैसे हैं वो उसको जो बुआई कर रहा है उसको लोन दे, दे सकता है, है ना। तो एक बड़ा सा स्वयं सहायता समूह बना लेते हैं वो लोग, जिसका जो है काम ही है कि उसके सदस्यों को लोन प्रोवाइड करना सस्ती दरों पर, ताकि वो साहूकारों के चंगुल से बच सके। चेक एक ऐसा कागज है जो बैंक को किसी व्यक्ति के खाते से चेक पर लिखे नाम के किसी दूसरे व्यक्ति को विशेष रकम का भुगतान करने का आदेश देता है। तो चेक एक सिंपल सा कागज है जो कि अपने आ, मेरे बैंक खाते को, बैंक, मेरे बैंक को मैं आदेशित करता हूँ कि चेक पर जिसका मैंने नाम लिख दिया उस व्यक्ति को मेरे खाते से इतने रुपए देने का कृपा करें, उतने रुपए। तो मैं वो आदेश दे रहा होता हूँ बैंक को कि अदायगी करें इतने रुपए की इस व्यक्ति को, फलाने व्यक्ति को, उसको हम चेक बोलते हैं। तो चेक भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एज इट इज आपको याद करना पड़ेगा डेफिनेशन। बैंक जमा राशि का पंद्रह प्रतिशत भाग नगद के रूप में अपने पास जमा रखते हैं ताकि किसी एक दिन में जमा करता, तो ये पंद्रह परसेंट अपन ने चैप्टर में भी पढ़ा था कि फिफ्टीन परसेंट राशि बैंक टोटल जितनी भी आमदनी होती है उसकी अपनी रखते हैं कैश के रूप में, ताकि जो व्यक्तियों को जरूरत है कैश की वो उनको दे सके। इतना तो रखना ही पड़ेगा इनको कैश रिजर्व, रिजर्व के रूप में, है ना। अपनी कुल राशि का पंद्रह प्रतिशत भाग इनको रिजर्व में रखना पड़ता है। बैंक जमा धन, धन पर ब्याज देते हैं, बिल्कुल सही है। ऋणाधार वह वस्तु है जिसे कर्जदाता कर्ज लेने के लिए गिरवी रखता है, जैसे भूमि, इमारत, तो गिरवी रखने वाली वस्तुएँ जिसके दम पर ऋण मिलता है उसको हम ऋणाधार बोलते हैं, समर्थक ऋणाधार।
कर्ज जाल क्या होता है? ऐसी स्थिति होती है जिसमें कर्ज और क्या, कर्ज का ब्याज चुकाना असंभव हो जाता है। तो बीच में एक आंटी की कहानी अभी आई थी, नाम थोड़ा सा भूल गया हूँ मैं, ज़्यादा इंटरेस्टिंग नाम नहीं था, कांता नाम याद था, कमल नाम याद था, क्योंकि वो जाने पहचाने नाम है तो वो तो याद रह गए थे, लेकिन इसमें याद नहीं रह पाए थे। तो वो एक आंटी जिनका खेत में वो खेती करते हैं तो वो कर्ज जाल के चंगुल में फंस जाती हैं। वो मिडिल मिडिल क्लास साहूकार के पास से लोन लेती हैं और घर के काम के लिए भी उनको लोन लेना पड़ता है, तो वो उसका काम करती रहती हैं और फंसती चली जाती हैं। ऋण के क्षेत्रक दो हैं, औपचारिक और अनौपचारिक। औपचारिक में कौन कौन से आते हैं? बैंक और सहकारी समितियां। अनौपचारिक में साहूकार, व्यापारी, मालिक, रिश्तेदार। स्वयं सहायता समूह क्या होते हैं? हाँ, ये आखिरी टॉपिक बचा था यार इसका। स्वयं सहायता समूह, इसमें अधिकतम बीस सदस्य होते हैं, वह बचत करते हैं, बचत को स्व सहायता समूह में जमा करते हैं। किसी व्यक्ति को ऋण की आवश्यकता है तो कम ब्याज पर ऋण देते हैं। यदि किसी स्व सहायता समूह में बचत नियमित है तो बैंक की स्व सहायता समूह को बिना ऋण आधार के लोन देता है। तो स्व सहायता समूह क्या होते हैं, ये एक आखिरी टॉपिक बचा हुआ था। बंगाल में सबसे अधिक ग्रामीण बैंक है, इसमें ऋण लेने वाली ज्यादातर महिलाएं हैं। ये तो टॉपिक रिमेंबर पॉइंट हो गया। स्व सहायता समूह एक ऐसे ग्रुप होते हैं जिसमें अधिकतम बीस सदस्य हो सकते हैं, केवल बीस सदस्य। जैसे मान लो अपने गर्ल्स की क्लास में बीस लोग हैं, सारी गर्ल्स ने मिलकर एक स्वयं स्व सहायता समूह का स्टार्टिंग करी, तो उसको बोलेंगे स्व। क्या करता है ये? ये जो है आपस में जो भी हमारी बचत होती है, इनकी सेविंग होती है, जो अर्निंग कर रही हैं ये, इसमें से जो बचत होती है सबको इकट्ठा करते हैं। जैसे मान लो प्रत्येक बंदा जो है वो राजी हो गया कि भाई एक काम करो, हम सभी दो दो हजार रुपये बचा सकते हैं, तो ये क्या करेंगे, दो दो हजार रुपये अपनी बचत जो है स्व सहायता समूह के उसमें इकट्ठा करेंगे। अब बीस लोगों के दो दो हजार रुपये कितने हो गए, चालीस हजार रुपये हो गए, है ना, चालीस हजार रुपये हो गए। तो अब ये ऐसे व्यक्ति को ढूंढेंगे जिसको पैसों की जरूरत होगी। जैसे मान लो किसी की, या तो किसी स्व सहायता समूह में किसी किसी को जरूरत हो कि इसके यहाँ शादी है तो इसको दे दो, तो वो क्या करते हैं फिर एक निश्चित ब्याज पर, बहुत कम परसेंट ब्याज पर वो उस अपने सदस्य को या फिर किसी बाहरी व्यक्ति को भी दे सकते हैं जो कि वो वापस लौटा सके उस रकम को, है ना। तो वो उसके काम आ जाता है। जैसे शादी है किसी के यहाँ तो जाहिर सी बात है उसको पैसों की जरूरत होगी, तो वो उससे जो है वो लोन ले लेता है और उसको जो है एक समय, एक निश्चित समय पर जो है वो लौटाना पड़ता है। कुछ हद तक अगर आप लोग बीसी समझते होंगे, जो मम्मी लोग आमतौर पे करती हैं, बीसी कुछ हद तक इसी पे ही वो करती है बस, लेकिन स्व सहायता समूह ग्रोथ के लिए उस पर परसेंटेज देते हैं, बीसी में कोई परसेंटेज नहीं लिए जाते। अभी बीसी क्या है, तो बीसी एक प्रकार का स्व सहायता समूह पे ही है। कितने लोग लोग हो सकते हैं, जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए अपन क्लास की बात ले लेते हैं। अपन ने क्लास में जो है फिर से गर्ल्स की क्लास का उदाहरण ले रहा हूँ मैं। बीस लड़कियाँ हैं, सबने पाँच सौ पाँच सौ रुपये की बीसी खोली। मान लो बीस में से दस लड़कियाँ राज़ी हो गई कि चलो पाँच सौ पाँच सौ रुपये पे अपन बीसी खोलते हैं। तो पाँच सौ रुपये के हिसाब से अगर सब लोग पाँच सौ पाँच सौ रुपये देते हैं तो दस लड़कियों के हो जाते हैं पाँच हज़ार रुपये। तो ये क्या करते हैं, जैसे दस लड़कियाँ हैं ना तो दस महीनों तक बीसी चलेगी है ना? एक महीने में पाँच हज़ार रुपये आ रहे हैं तो जिस ना इकट्ठे दस दस पर्चियाँ निकालेंगे और मंथ की पर्चियाँ निकालेंगे, है ना? तो आप बोलेंगे जैसे मान लीजिए जुलाई में किसका नाम आता है तो बोलते चलो शुरुआत कहाँ से हो रही जनवरी से हो रही मान लो। तो जनवरी की सभी के दस पर्चियाँ डली हुई एक पर्ची का नाम निकालेंगे। जनवरी में किसकी बीसी खोली? तो बोलेंगे भाई चलो स्टार्टिंग में जो है वो इसकी प्रतीक्षा की वो खुल गई, बीसी खुल गई जनवरी में। फिर उसके बाद फरवरी में खोली तो बोले जयश्री की खुल गई। मार्च में खोली तो वो लकी की खुल गई हो सकता। अप्रैल में खोली तो हो सकता मीना की खुल गई। अब मार्च के अप्रैल के बाद मई में खोली तो बोले हो सकता हो मीना के बाद अनुराधा की खुल गई। उसके बाद मुस्कान की खुल गई, फिर पूर्वा की खुल गई, लगातार ऐसे खुलती चली गई। दस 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 लड़कियों ने दस महीने की बीसी खोली। अब होगा क्या इसका मतलब? इसका मतलब ये होगा जैसे जनवरी महीना आएगा ना, सबने पाँच सौ पाँच सौ रुपये जमा करे ना, प्रतीक्षा की बीसी सबसे पहले खुली थी, प्रतीक्षा के पास पाँच हज़ार रुपये होंगे जनवरी में इकट्ठे, उसने पाँच सौ दिए थे लेकिन उसके पास पाँच हज़ार रुपये है। तो वो क्या करेगी, उसका यूज़ कर लेगी। अब इसी दौरान बोला यार प्रतीक्षा की बीसी तो खुल गई, लेकिन लकी क्या जो है उसकी बहन का बर्थडे है तो उसको जो है खर्चे की रकम की ज़रूरत है। तो लकी बोलेगी प्रतीक्षा से एक काम कर, मेरे बीसी से तो रिप्लेस कर ले, तेरा मई में कुछ, जनवरी में कुछ काम तो है नहीं, मेरे यहाँ शादी है या फिर मेरे यहाँ बर्थडे है दीदी का, तो उसमें पार्टी करना है मेरे को, तो पैसे की ज़रूरत है। तो लकी क्या करेगी, पाँच सौ रुपये दिए उसने, लेकिन उसके पास पाँच हज़ार रुपये आ गए जनवरी में पहले उसकी बहन के बर्थडे के लिए। उसको करना क्या पड़ेगा, बस उसको पाँच हज़ार रुपये अपने यूज़ करे मस्त, और फिर वो पाँच हज़ार अगले महीने में फिर पाँच सौ पाँच सौ पाँच सौ रुपये देती जाएगी वो दिसंबर तक। प्रतीक्षा ने जो है वो मई में बीसी खोली। समझ में आई थोड़ी सी बात? फ़ायदा क्या होगा, जिस व्यक्ति को जिस काम के लिए ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है वो पैसे उसको इकट्ठे मिल जाएँगे और उसको कोई एक्स्ट्रा रकम नहीं देनी। लेकिन ये ऐसा ही उन्हीं लोगों के बीच में जाता है जिनके बीच म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा पक्की होती है कि नहीं भाई बंदा दे ही देगा पाँच सौ रुपये, कोई परेशानी नहीं है उसमें। ऐसे लोगों को तो स्व सहायता समूह उसी बीसी का ही रूप है। आप लोग में से बहुत सारे बच्चों की मम्मियाँ जो हैं वो करती होंगी बीसी, है ना। तो वो अच्छ, बहुत अच्छी स्कीम है, बहुत। मैं कोई स्कूल में पता चला था, अपने स्कूल के टीचर्स करते थे पहले, आप तो नहीं करते लेकिन पहले करते थे। तो जिसको भी ज़रूरत होती थी ना वो जो है वो उसको फ़ायदा हो जाता था उस चीज़ में। जैसे मैं कोई कार्यक्रम है मेरे यहाँ तो वो इकट्ठा पैसा मिल जाता था, तो वो मंथ में जो है वो देते जाओ, है ना। तो इस प्रकार से स्व सहायता समूह भी इसी तरह से काम करते हैं। अगर किसी को समझ में नहीं आया तो बताओ, एक और उदाहरण लेके समझाऊं फिर स्व सहायता समूह कैसे काम करते हैं।
मेरे ख्याल से समझ में आ गया फिर, है ना। बीस लिमिटेड सदस्य है, सबने इकट्ठा पैसा किया और जिसको ज़रूरत थी उसको ब्याज पर पैसा दे दिया। स्व सहायता समूह, खुद की सहायता के लिए बनाया हुआ एक समूह, जिसमें ऐसे लोग होते हैं जो कि एक दूसरे को समझते हैं, जानते हैं, मानते हैं कि भाई पैसे कहीं जाएँगे नहीं अपने, उनको स्व सहायता समूह बोलते हैं। अधिकतम बीस सदस्य हो सकते हैं, ऑब्जेक्टिव बनेगा इसका। बांग्लादेश में सबसे अधिक ग्रामीण बैंक है और सबसे ज्यादा ऋण लेने वाली वहाँ पर औरतें हैं, महिलाएँ हैं, अजीब बात है। ग्रामीण बैंक के संस्थापक प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, इन्हें 2006 में शांति का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ग्रामीण बैंक जो है ग्रामों में खोले जाते हैं, छोटे बैंक होते हैं, किसान अपना पैसा जमा करते हैं। एक्चुअली में जैसे हमारे सहकारी बैंक थे ना, यहाँ पर सहकार वो आया था, आया था ना एक सहकारी समितियाँ, वैसे ही ग्रामीण बैंक होते हैं, ग्रामों गांवों के छोटे छोटे बैंक होते हैं जिसमें किसान अपना पैसा जमा करते हैं और इनका भी वैसे ही काम करने का तरीका होता है, क्योंकि सभी किसानों को इकट्ठे पैसे की जरूरत नहीं है, उनको ब्याज मिलता है रकम जमा करने पर और जब भी जिसको जरूरत होती है वो यूज कर लेता है लोन के रोल पर, उस पर कम परसेंट पर उसको मिलता है। ग्रामीण बैंक के संस्थापक प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस थे, 2006 में इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला। विमुद्रीकरण क्या था? एक्चुअली इसको डीमोनेटाइजेशन बोलते हैं। तो भारत में 2016 में, नवंबर 2016 में पाँच सौ और हजार रुपए के करेंसी नोटों को एकदम से बंद कर दिया गया। एक रात में आठ बजे जो है, सोलह शायद सोलह तारीख थी नवंबर 2016 में एक प्रधानमंत्री जी प्रकट होते हैं टीवी पर और बोलते हैं कि आज से पाँच सौ हज़ार के नोट जो है वो बंद किए जा रहे हैं। आज रात बारह बजे से सब पाँच सौ हज़ार के नोट आपके कागज बन जाएँगे, वो खत्म कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि बोले काला धन बहुत ज़्यादा हो गया है और उस पर रोक लगाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इस पर इसको विमुद्रीकरण कर रहे हैं, डीमोनेटाइजेशन कर रहे हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वो है टॉपिक। राजनीतिक क्षेत्र में बीजेपी कभी नहीं चाहेगी कि ये क्वेश्चन आए इस पर, ताकि बच्चे इसके बारे में जानें, क्योंकि एक बहुत बड़ा फेलर था सरकार का, कुछ फ़ायदा हुआ नहीं उससे ज़्यादा, कोई बहुत खास फ़ायदा नहीं हुआ। 99.5% लगभग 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 केवल 0.1 परसेंट नोट ही नहीं आया, 99.9 परसेंट नोट जो है वो वापस आ गए, है ना। तो 0.1 परसेंट जो है वही बचे होंगे जो नोट वापस नहीं आए, इसलिए सरकार को कुछ फ़ायदा हुआ नहीं और लोगों को लाइन में ज़रूर लगना पड़ा, बहुत ज़्यादा परेशान होना पड़ा, वो ज़रूर परेशानी हुई। तो बीजेपी नहीं चाहेगी क्वेश्चन आए, लेकिन बहुत ज़रूरी मुद्दा है ये विमुद्रीकरण। पुराने नोट सरकार को पास अथॉरिटी रहती है, सरकार क्योंकि सरकार ने दिए हैं वो नोट जारी, आरबीआई ने किए ज़रूर हैं, लेकिन सरकार की मदद से ही करें। तो सरकार कभी भी किसी भी नोट को बंद कर सकती है, सरकार चाहे तो, है ना। इतनी ताकत है सरकार के पास, और ताकत कौन ने दी है? हमने दी है उनको ताकत, संविधान ने दी है। तो वो कभी भी जो है कोई से भी नोट बंद कर सकते हैं। तो 2016 में, नवंबर 2016 में पाँच सौ हज़ार के नोट बंद कर दिए, उनको अमान्य घोषित कर दिया गया और लोगों से कहा गया कि इन नोटों को एक निश्चित समय अवधि में बैंकों में जमा कर दें और बदले में 500 और 2000 रुपए के नए नोट प्राप्त कर लें। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है विमुद्रीकरण। मेरे ख्याल से सभी परिचित हैं आप, सब लोग बड़े थे 2016 में जब ये हुआ था। मम्मी पापा जो है वो आप में से भी कई लोग होंगे जिनके यहाँ बाद में भी निकले होंगे पाँच सौ और हज़ार के नोट। एक आध एक आध तो मेरे ख्याल से सभी घरों में ही हैं जो बाद में दादा दादी ने कहीं छुपा के रखे थे और वो निकले पाँच सौ हज़ार के नोट, तो वो नुकसान हो गया है उसका, है ना। तो ये चीज़ तो है। चलो अब क्वेश्चन देखते हैं अपन से बनते हैं कि नहीं। जब दोनों पक्ष एक दूसरे से चीजें खरीदने एवं बेचने में सहमति रखते हैं तो इसे कहा जाता है अर्थव्यवस्था, व्यापार, क्रेता और विक्रेता, आवश्यकताओं का दोहरा सहयोग। तो जाहिर सी बात है आपको सभी को आंसर पता है, आवश्यकताओं का दोहरा सहयोग सही आंसर है। एक पक्ष बेच रहा है, दूसरा पक्ष खरीद रहा है, दोनों सहमत हैं, तो उसको आवश्यकताओं का दोहरा सहयोग बोला जाता है। प्रारंभिक काल में भारतीय किन वस्तुओं को मुद्रा के रूप में इस्तेमाल करते थे? अनाज, पशु, सोना चांदी के सिक्के या फिर उपरोक्त सभी। इन सभी चीजों का उपयोग होता था। ये सभी चीजें जो हैं वो वस्तु विनिमय प्रणाली के तहत यूज की जाती थी मुद्रा के रूप में। मुद्रा के आधुनिक रूपों में शामिल हैं करेंसी, सिक्के, चेक, उपरोक्त सभी। तो फिर से एक बार उपरोक्त सभी, क्योंकि हम कागज का नोट, करेंसी यानी कि चेक भी यूज कर रहे हैं, सिक्के भी यूज कर रहे हैं और चेक भी यूज कर रहे हैं। अच्छा सॉरी, कागज के नोट, सिक्के और चेक तीनों यूज कर रहे हैं, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। निम्नलिखित में से ऋण की शर्त नहीं है। ब्याज दर, समर्थक ऋणाधार, कर्ज जाल, भुगतान का तरीका। मीना सबको दिखता है वो, आप नहीं कर पाओगी। तो अभी भी देखो समझ में नहीं चैप्टर पढ़ते टाइम समझ में नहीं आया, खुद नहीं बोला था, तो आप तो ध्यान से सुन ले उसको। और मेरे ख्याल से ऑब्जेक्टिव अगर बन रहा है ना तो तेरे को समझ में आया, तेरे को लग रहा है कि नहीं समझ में आया। अगर ऑब्जेक्टिव के आंसर बने हैं ना, मतलब समझ में आया है चैप्टर। निम्नलिखित में से ऋण की शर्त नहीं है। ऋण मतलब आप लोन ले रहे हैं ना, उसकी शर्त नहीं है। ब्याज दर है, समर्थक ऋणाधार है, कुछ गिरवी रखना पड़ेगा, भुगतान का तरीका बिल्कुल है, कर्ज जाल नहीं है शर्त। <laughs> कोई बैंक थोड़ी ना ये हो रहा है कि हम तुमको कर्ज जाल में फंसा रहे हैं, साहूकार ये थोड़ी ना बोलेगा कर्ज जाल में फंसा रहे हैं, वो शर्त नहीं है। कर्ज जाल में फंस जाना मतलब लोन पे लोन लेते हैं ना और पिछला लोन ना चुका पाना, उसको कर्ज जाल बोलेंगे। समर्थक ऋणाधार के उदाहरण हैं जमीन, मकान, बैंकों में जमा पूंजी, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी सही आंसर है, है ना। जमीन भी रख सकते हैं गिरवी हम, मकान भी रख सकते हैं और एफडी भी रख सकते हैं। बैंकों में जमा पूंजी, एफडी, फिक्स डिपॉजिट बनाते हैं ना, उसके उसके बेस पर भी हम लोन ले सकते हैं। ऋण लेते समय कर्जदार के लिए कौन सी ऋण शर्तें उपयोगी नहीं है? नहीं है। ऋण लेते समय कर्जदार के लिए, कर्जदार मतलब के लिए कौन सी शर्त उपयोगी नहीं है? समर्थक ऋणाधार जरूरी है, निम्न ब्याज दर शर्त उपयोगी नहीं है, आसान अदायगी की शर्तें ये तो उपयोगी है। हाँ, उच्च ब्याज दर तो मेरे ख्याल से उच्च दर उपयोग, उच्च ब्याज दर उपयोगी नहीं। निम्न ब्याज दर तो वो समझेगा यार कि भाई हाँ उपयोगी है, अगर कम ब्याज दर है तो उसके लिए फायदा ही है ना। उच्च ब्याज दर जो है वो उपयोगी नहीं है। उच्च ब्याज दर में कौन ब्याज लेना चाहेगा, मतलब ऋण लेना चाहेगा, लोन लेना चाहेगा।
स्वयं सहायता समूह में बचत और ऋण संबंधी अधिकार निर्णय लिया जाता है। बैंक द्वारा स्व सहायता समूह, लास्ट वाला टॉपिक जो हमने पढ़ा नहीं लेकिन समझा है, बीस लोग मिलकर आपस में सहयोग बना के एक समूह बनाते हैं, बीसी जैसे खुलती है, तो उसके डिसीजन कौन लेगा कि बचत और ऋण संबंधी अधिकार किसके द्वारा लिया जाएगा? बैंक द्वारा? नहीं, बैंक का कोई लेना देना नहीं है उसमें। सदस्य द्वारा? हाँ, बीस सदस्य होते हैं वही डिसीजन लेते हैं। गैर सरकारी संस्था द्वारा? नहीं, ये एनजीओ कहाँ से काम करेगा उसमें? गैर सरकारी संस्था मतलब एनजीओ, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। साहूकारों द्वारा? साहूकार की कहाँ से एंट्री होगी स्व सहायता समूह में? सदस्यों द्वारा। बीस सदस्यों की टोली होती है, अधिकतम बीस सदस्य, कम भी हो सकते हैं। ऋण साख के औपचारिक स्रोतों में शामिल नहीं है। औपचारिक और अनौपचारिक पढ़ा है, है ना। बैंक और सहकारी समितियां औपचारिक में आती हैं, बाकी सभी अनौपचारिक में आती हैं। तो बैंक, सरकारी समितियां, नियोक्ता उपरोक्त में से कोई नहीं। नियोक्ता कौन होते हैं? नियोक्ता एक्चुअली में जो प्राइवेट कंपनियां होती है ना, वो जो नियुक्त करती हैं अपने लिए कर्मचारी, है ना, उनको नियोक्ता बोलते हैं। तो औपचारिक स्रोत में वो नहीं आते, नियोक्ता नहीं आते हैं। जिनकी प्राइवेट कंपनी होती है ना, वो नियोक्ता कहलाते हैं। निम्नलिखित में से ऋण के अनौपचारिक स्रोत नहीं है, नहीं है। साहूकार, मालिक व व्यापारी, रिश्तेदार और दोस्त और बैंक। तो बैंक जो है वो औपचारिक में आते हैं, है ना, इसलिए अनौपचारिक स्रोत नहीं है वो। बैंक सही आंसर है। स्वयं सहायता समूह के नियमित बैठकों से लोगों के बीच चर्चा होती है। स्वास्थ्य एवं पोषण, सामाजिक एकता, घरेलू हिंसा, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी आएगा क्योंकि इसी के बीच सब लोग जब इकट्ठे होते हैं तो इन सभी पर चर्चा होती है। खालिस्तान केंद्रीय सरकार की तरफ से करेंसी नोट जारी करता है। आरबीआई फुल फॉर्म है reserve bank of India. Bharat में बैंक जमा केवल खालिस्तान प्रतिशत हिस्सा नगद के रूप में अपने पास रखते हैं, पंद्रह प्रतिशत अपने पास रखते हैं, बाकी वो पिचासी प्रतिशत यूज कर सकते हैं। बैंकों में जमा धन खाता धारक को भी मिलता है, ब्याज भी मिलता है। बैंकों में अगर हम जो जमा धन करते हैं तो धारक को, मतलब जिसने जमा किए उसको उस पर क्या मिलता है? ब्याज मिलता है। ऋण मत लिख देना, ब्याज मिलता है। हम जो पैसे जमा करते हैं ना उस पर ब्याज मिलता है हमें। खालिस्तान जमा करता है एवं कर्जदार के बीच मध्यस्थता का काम करते हैं। तो बैंक, एक डायग्राम आया था ना, बीच में बैंक बना हुआ था, इस साइड जमा करता वो लगे हुए थे, इस साइड कर्जदाता बने हुए थे। तो बैंक जो है वो जमा करता और कर्जदार के बीच, देखो डायग्राम के ऑब्जेक्टिव कैसे बनते हैं, बहुत अच्छा उदाहरण है। आप लोगों ने ध्यान दिया कि नहीं दिया? कल ही के पढ़ने के दौरान एक डायग्राम आया था, बीच में बैंक बना हुआ था, लेफ्ट हैंड साइड पे लिखे हुए थे जो पैसे जमा कर रहे थे, राइट हैंड साइड पे वो थे जिनको लोन मिल रहा था, एक एरो बने हुए थे ऐसे, तो उस पर ऑब्जेक्टिव बना हुआ है। बैंक जमा करता है एवं कर्जदार के बीच मध्यस्थता का काम करते हैं। खालिस्तान परिवारों की ऋण संबंधी अधिकांश जरूरतें अनौपचारिक स्रोतों से पूरी होती है। तो गरीब परिवारों की अनौपचारिक स्रोत से सबसे ज्यादा कौन लोन लेता है? गरीब परिवार, है ना। खालिस्तान ऋण की लागत ऋण का बोझ बढ़ाती है। खालिस्तान ऋण की लागत ऋण का बोझ बढ़ाती है।
खालिस्तान ऋण की लागत, ऋण का बोझ, अनौपचारिक ऋण की लागत नहीं, खालिस्तान ऋण की लागत ऋण का बोझ बढ़ाती है। हम्म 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 नहीं पता इसका आंसर, देखते हैं अभी। वह संपत्ति है जिसका मालिक कर्जदार होता है, जिसे वह ऋण लेने के लिए गारंटी के रूप में इस्तेमाल करता है। तो ये खालिस्तान खाल फालतू में आ गया है, ये इसी का हिस्सा है ऊपर वाले का, है ना, तो <laughs> उन्होंने ध्यान नहीं दिया। तो अम, समर्थन ऋणाधार वह संपत्ति है जिसका मालिक कर्जदार होता है, जिसे वह ऋण लेने के लिए गारंटी के रूप में इस्तेमाल करता है। ऋणाधार भी लिख सकते हो केवल, है ना। ऋणाधार वह संपत्ति है जिसका मालिक कर्जदार होता है और जिसे वह ऋण लेने के लिए गारंटी के रूप में इस्तेमाल करता है। ग्रामीण बैंकों के संस्थापक हैं, तो वो अभी जो नाम आया था। बांग्लादेश में ग्रामीण बैंकों से ऋण लेने वाली अधिकांश महिलाएँ हैं। एक स्वयं सहायता समूह में अधिकतम 20 सदस्य हो सकते हैं। बैंकों से कर्ज लेने के लिए खालिस्तान और विशेष कागजातों की जरूरत पड़ती है। समर्थन ऋणाधार और विशेष कागजातों की जरूरत पड़ती है। शहरी क्षेत्रों के निर्धन परिवारों के ऋण की खालिस्तान प्रतिशत जरूरतें अनौपचारिक स्रोतों से पूरी होती है। तो ये परसेंटेज उसमें आया था, परसेंटेज देखना पड़ेगा, मुझे मालूम नहीं है। तो कौन देखते हैं दूसरे का, एक तो छठवा और हम्म, दस ग्यारह बारह तेरह, छठवा और तेरहवा कौन सा चैप्टर है भाई, कहाँ गया? तीसरा था ना, तीसरा, छठवा और तेरहवा, छठवा और तेरहवा, छठवा अनौपचारिक, हाँ सही बोला था मैंने, अनौपचारिक ऋण। छठवा और तेरहवा पिचासी प्रतिशत, हम्म, बहुत ज्यादा है यार ये। गरीबों के सन मतलब जो अनौपचारिक ऋण लेते हैं ना वो उनके पिचासी प्रतिशत हैं वो। हम्म ये हो गया भाई साहब आपका खालिस्तान। अनौपचारिक ऋण ऋण की लागत का बोझ बढ़ाती है, सही है। उसके बाद शहरी क्षेत्रों में निर्धन परिवारों की पचासी प्रतिशत जरूरतें अनौपचारिक स्रोत से पूरी होती हैं। बैंकों में निक्षेप, बैंकों में निक्षेप, विनिमय का माध्यम मुद्रा, बैंकों में जमा राशि पर कम ब्याज मिलता है, बैंकों से ऋण लेने पर अधिक ब्याज देना पड़ता है। औपचारिक ऋण स्रोत बैंक, अनौपचारिक ऋण स्रोत साहूकार, ग्रामीण बैंक बांग्लादेश। बचा क्या? बैंकों में निक्षेप, लोगों की बचत, है ना, समझ में आ गया होगा।
सत्य सत्य। भारत में रुपया व्यापक स्तर पर विनिमय का माध्यम स्वीकार नहीं किया गया है, किया गया है है ना, गलत हो जाएगा। लोगों का धन बैंकों में सुरक्षित रहता है, सही है। बैंक जमा राशि का उपयोग लोगों की ऋण आवश्यकताओं को पूरा करने में करते हैं, एग्जैक्टली बिल्कुल सही है। कर्जदार महाजन को मूल रकम के साथ ब्याज भी चुकाता है, बिल्कुल सही है। ऋण के अनौपचारिक स्रोत में ब्याज की दर अधिक होती है, हाँ हाँ बिल्कुल, साठ परसेंट तक गई थी, आपने देखा था उदाहरण एक। स्वयं सहायता समूह कर्जदारों को ऋणाधार की कमी की समस्या से उबारने का काम नहीं करते हैं, नहीं करते हैं, है ना, तो आ, सही गलत है। औपचारिक स्रोतों से अधिकांश अमीर परिवार ऋण प्राप्त करते हैं, बिल्कुल सही है। स्वयं सहायता समूह के द्वारा महिलाएँ आर्थिक रूप से स्वावलंबी हो जाती हैं, हाँ हाँ बिल्कुल सही है। एक स्वयं सहायता समूह दो वर्ष तक नियमित रूप से बचत करता है तो बैंक से ऋण लेने के योग्य हो जाता है। अच्छा हाँ, ये भी बिल्कुल सही पॉइंट है और एक पॉइंट इसमें छूट गया था। स्वयं सहायता समूह बीस सदस्य थे ना, अगर ये प्रूव कर देते हैं लीगल वो है, इनके पास जितनी रकम राशि जमा होती है ना, तो बैंक उस पर इनको लोन दे देता है बिना कोई समर्थन ऋण आधार के। अगर ये दिखा दे बैंकों के, देखो हमने स्वयं सहायता समूह बनाया बीस लोगों का और हमारे पास बचत इतनी है, तो बैंक जो है उसके कागजातों के आधार पर इस पूरे ग्रुप को जो है वो लोन दे सकता है। तो ये लोग अपना वो अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं समर्थक ऋण आधार दिखा के, मतलब इनको समर्थक ऋण आधार की जरूरत नहीं है दिखाने की, है ना। तो स्वयं सहायता समूह में ये भी फायदा है। भारत में नवंबर 2016 में 500 और 1000 रुपए के करेंसी नोटों को अमान्य घोषित कर दिया गया था, इसको विमुद्रीकरण कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। एक शब्द में उत्तर, मुद्रा किसे कहते हैं? जिसमें वस्तु है, ऐसी वस्तु जिससे वस्तु और सेवाओं सेवाओं को प्राप्त किया जा सकता है, मुद्रा कहलाती है। और जिसे ऋण को चुकाने के लिए एक वैध वो समझा जाता है, साधन समझा जाता है, उसे मुद्रा कहते हैं। वस्तु विनिमय का अर्थ लेके जहाँ एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु को लिया जाता था, वस्तु के आदान प्रदान किया जाता था, मुद्रा की अपेक्षा वस्तु का, वस्तु के लेन देन होता था, आदान प्रदान किया जाता था, उसे हम वस्तु विनिमय प्रणाली बोलते हैं। मांग जमा किसे कहा जाता है? मांग जमा चेक को कहा जाता है। पहली बात तो जितनी धनराशि हमारे बैंक में जमा होती है, हम बैंक को आदेशित करते हैं कागज कागज पर कि इस व्यक्ति को इतने रुपए हमारे खाते से दे दिए जाए, है ना, उसे हम मांग जमा कहते हैं। बैंकों की आय का प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो जो ऋण पर ब्याज मिलता है बैंकों को, जो वो लोन देते हैं उस पर जो उन्हें इंटरेस्ट मिलता है, ब्याज मिलता है, उनके आय का प्रमुख स्रोत वही है। साख ऋण किसे कहते हैं? व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जब कुछ धनराशि बैंकों या फिर साहूकारों से उधार लेता है तो उसे हम साख या ऋण कहते हैं। ऋण से मिलने वाले ब्याज पर ही, ब्याज ही बैंकों और साहूकारों की मुख्य आय का जरिया होता है। विनिमय प्रणाली में मध्यस्थता का काम कौन करता है? तो विनिमय प्रणाली में मध्यस्थता का काम बैंक करते हैं। कर्ज जाल से क्या आशा है? जब व्यक्ति ऋण ले लेता है और उसे चुका चुका नहीं पाता और लगातार अपनी आवश्यकताओं के लिए ऋण लेता जाता है तो व्यक्ति कर्ज जाल में फंस जाता है। ऋण के दो प्रमुख क्षेत्र कौन से हैं? औपचारिक और अनौपचारिक। औपचारिक में आते हैं बैंक और सहकारी समिति, अनौपचारिक में साहूकार, रिश्तेदार, फलाना ठिकाना। भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है? RBI, reserve bank of India. साख के अनौपचारिक स्रोत कौन कौन से हैं? रिश्तेदार, साहूकार और ठेकेदार वगैरह वगैरह। नियोक्ता भी लिख सकते हो उसमें, है ना। चलो आठ तीस हो गया है। एक काम करते हैं, क्वेश्चन आंसर जो दो दो नंबर तीन नंबर के दिए हुए हैं, इसमें दो इसमें दो नंबर लिखा है, वैसे तीन नंबर का आना है इस चैप्टर से जहाँ तक मुझे मालूम है, है ना। तो एक बार फिर से ज्वाइन करो, अब ऑब्जेक्टिव हो गए हैं, अपन क्वेश्चन आंसर करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ऑब्जेक्टिव तो समझ में आ गए होंगे ये वाले, और इतनी कठिनाई नहीं हुई होगी समझने में, है ना। क्वेश्चन देखते हैं कि हम क्वेश्चन कर पाते हैं कि नहीं, ठीक है। तो एक बार फिर से ज्वाइन करो ताकि वीडियो इक्वल बन जाए, देखने वालों के लिए बोरिंग ना हो। एक बार फिर से ज्वाइन।